एलो फ्रेंट्स कैसे आप सब आई होब सब अच्छे होंगे गाज इस वीडियो में बिल्कुल लाटेस वेकेंसी को कवर करने वाली हूँ इसकी नोटिफिकेशन 26 जून को आई है एक सेंट्रल इंवर्शिटी से असिस्टन प्रोफिस्टर के लिए वेकेंसी है कांडिडेट क कि इस डिपार्टमेंट में कितनी सीट रहेगी इसकी डिटेल हम लोग आगे देखेंगे तो गाईज इस रिगाडिंग फुल इंफर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी वीडियो में तक बने रहें ताकि कोई भी इंफर्मेशन आपका मिशना हो हैलो गाईज मैं कविता को सुम अपने इस यूट्यूब चैनल कविता हालो क्लासेश में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हैं अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं आपको बता तो कि इस चैनल पर आपको पीज़डी अड्मिशन नोटिफिकेशन और टीचिंग पोस्ट, असिस्टन प्रोफेसर, एसोसेट प्रोफेसर और प्रोफेसर रिकूट्मेंट से रिलेटेट अप्डेट अल आवर इंडिया से मिलेंगे अगर आप यूजी सी नेट, सेट या पीज़डी इंट्रेंस एक्जाम की प्रेशन कर रह ताकि कोई भी information में आपके साथ share करूं तो उसकी immediate notification आपको मिले, आप उसे immediate देख पाएं और अगर आप पहले से subscribe हैं तो इसे like करें, ज़्यादा ज़्यादा share करें और कोई query को तो comment करें तो guys वीडियो को continue करते पर इस regarding full information को देखते हैं, यह vacancy Delhi University से आई है, जो एक central university है, University of Delhi के दीन दयार college से यह vacancy है, यहाँ पर college का official website दिया हुआ है, शारी detail को आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पर इसका phone number दिया हुआ है, अगर आपकी कोई query हो ता आप यहाँ पर contact कर सक सकते हैं, यहाँ से guest faculty के लिए vacancy है, जिसकी notification 26 June 2024 को आई है, यहाँ पर कौन कौन से department में vacancy है, किस department में कितनी seat रहेगी, यह category इस बाइस दी गई है, इसकी detail को आप यहाँ से देख सकते हैं, यह department name दिया हुआ है, यह seat UR category के लिए है, 4SC, 4ST, OVC, EWS, BWD, और यह total seat है, POS department है, इसमें total 4 seat की vacancy है, 3 in UR, 1 in ST, then commerce में यहाँ पर 12 seat की vacancy है, 7 seat UR में है, 1 seat SC में है, 3 seat OVC में है, 1 seat PWD में है, then computer science में यहाँ पर total 6 seat की vacancy है, 4 seat in UR, 1 seat in OVC, 1 seat in EWS, Then यहाँ पर economics में vacancy है, इसमें total 3 seat available है, 2 in UR, 1 in PWD, then यहाँ पर English में vacancy है, इसमें total 12 seat available है, 9 in UR, 1 in SC, 2 in OVC, Environmental Studies में vacancy है, इसमें total 2 seat available है, 1 in UR, 1 in OVC, then यहाँ पर history में vacancy है, जिसमें की 2 seat available है, और दोनु seat UR के लिए available है, Hindi में यहाँ पर vacancy है, 4 seat available है, 2 in UR, 1 in SC, 1 in EWS, Then यहाँ पर management studies में vacancy है, जिसमें की 4 seat available है, 3 in UR, 1 in SC, Then यहाँ पर management studies में vacancy है, इसमें total 4 seat available है, 3 in UR, 1 in SC, Mathematics में vacancy है, इसमें 6 seat available है, 4 in UR, 1 in ST, 1 in OVC, Operational Research में Vacancy है इसमें 1 seat level है जो की UR में है Political Science में यहाँ पर 5 seat की Vacancy है 3 in UR, 1 in ST, 1 in EWS Then यहाँ पर Geology में Vacancy है जिसके लिए 8 seat level है 4 in UR, 1 in SC, 2 in OVC, 1 in EWS इसरे से गएज यहाँ पर Total 13 Department में Vacancy है and 69 seat level है यहाँ Retired Teacher भी Apply कर सकते हैं जिसकी Upper Age Limit 70 Years है Apply करने के लिए Qualification UGC के Norm के According होगी यहाँ पर Salary भी UGC के Norm के According पेट की जाएगी यहाँ Candidate को Google Form Link के थूँ Apply करना है जिसकी Last Date जुलाई 2024 है जुलाई 2024 तक Candidate यहाँ पर Apply कर सकते हैं यहाँ पर Google Form की Link दीवी है इंटर्व्यू की सिद्धियल College के Website पर Upload की जाएगी इसके लिए Candidate College के Website को रेगुलर्ली विजिट करते रहेंगे ओके गज़ आई यहाँ पर इंफॉर्मेशन आपके लिए यूजपूल होगी जुएअ और टेदेंगे यहाँ जढिम आपके लिएफली करते हैं कर frente में यहाँ